नमस्कार मैं हूँ स्वराज श्रिवास्तो और लोग सुभा चुनाओ 2019 के नतीजों का एलान कल यानि 23 मई को हो चुका है और ऐसे सारी वीडियोज बना करके मैंने आपको बता दिया है कि दिल्ली में किसको कितनी सीटे मिली पश्ची मंगाल में किसको कितनी सीटे मिली अगर आपने वीडियोज नहीं देखे होंगे तो जा करके देखे लेगा कार्ड्स में लिक दिया हुआ है लेकिन आज इस वीडियो में हम बात करेंगे उन बड़े चेहरों की जो तस्वीरे आप इस अपनी स्क्रीन पर इस समय देख रहे हैं कि वो हारे हैं या फिर जीते हैं अपनी सीट से जहां से वो इस बार उम्मिदवार के तौर पर उठे थे तो इन बड़े चेहरों के इस्थिती समय क्या है नतीजे आने के बाद ये आज इस वीडियों में मैं आपको बताने वाला हूँ तो सबसे पहले इन दिगस नेताओं में शुरुआत करूँगा मैं प्धानमंतिर नरेंदर मोदी से जिनको इस बार बहुत ही बड़ा जनमत मिला है और नरेंदर मोदी वरारसी की सीट से एक बार फिल्स से जीत गया है इसके बाद अखलेश यादो आजमगड की सीट से जीत चुके है चुनओ दिनेश लालियादो को उनोंने हरा दिया है इसके बाद दवी किशन गोरकवी की seat से जीट चुके हैं और समाजवादी पार्टी के रामभुवल निशाद को उन्होंने तीन लाक से जादा वोटो केंतर से हरा दिया है इसके बाद राहुल गादी अमेठी की seat से इसमिति इरानी से हार गए है तकरीबन 55,000 वोटो केंतर से राहुल गादी अमेठी की seat से हार गए है इसके बाद सुन्यागादी राई बरेली की सीट से जीत गई है हर बाद जीती है इस बार भी उन्ने जीत दर्ज कर ली है राई बरेली की सीट से इसके लावा राजनाथ सिंग लखनोव से उम्मीदवार थे वो भी सीट से जीट चुके हैं और कभी ये सीट अटल विहारी वाचपेई के पास हुआ करती थी आज राजनाथ सिंग के पास आ गई है इसके लावा राजबबर फते पुष सिकरी से कॉंग्रेस के उम्मीदवार थे कॉंग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष है यूपी में वो इस सीट से हार गए है तो ये कॉंग्रेस के लिए बहुत दुख की बात है और कॉंग्रेस के लिए इसके लिए सोसना ज़रूर लेकिन पुरी की सीट से वो हार गए है और लोगों ने उन्हें सांसत के तौर पर ने इससे फेक प्रवक्ता के तौर पर स्विकार किया ऐसा लोगों ने उन्हें हरा करके बता दिया है इसके लावा कनिया कुमार बेगु सराय के सीट से हार गए है और इस सीट से गिरिराज में मुख्यमंत्री रहे दिग्विजय सिंग इस बार भोपाल की सीट अपनी नहीं बचा पाए और साधवी प्रग्या ठाकूर सीट से बहुत बड़े वोटो के अंतर से जीत गई हैं दिग्विजय सिंग से इसके लावा आजम खान रामपूर से जीत चुके हैं जैप्रदा क की चंता ने एक बार फिर से उन पर भरुशा दिखाया है और उन्हें सांसत के तौर पर चुन लिया है इसके बार मनोस्तिवारी उत्तर पूर्वी दिली से उमिद्वाद दिली के ध्यक्ष भी है बीजेपी के उन्होंने जीत दर्ज कर लिए है इसी तरीके से गौतम गंब मैनपुरी से उमिद्वार थे उन्होंने भी अपने पतिद्वंदी को हरा दिया है और मैनपुरी की सीट से उन्होंने भी जीत दर्ज कर ली है तो ये वो बड़े बड़े नेता थे वो बड़े चेहरे थे जिनके बारे में आप सभी जानना चाहते थे तो इन सभी नेताओ कि इस सिती क्या है, कौन जीता है, कौन हारा है यह सब कुछ आज इस वीडियो में मैंने आपको बता दिया है तो अगर यह वीडियो आपको पसंदाई हो तो इससे लाइक कर दिजिये और चिनौश से जुड़ी ऐसी धेर सारे वीडियोस के लिए पॉल्टिक से जुड़ी ऐसी धेर सारी वीडियो के लिए न्यूट से जुड़ी ऐसी धेर सारी वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुब भी मत भुलेगा तो फिलाल कृतना ही मिलूगा किसी और वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद